Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसी आपके ऑल इंडिया के लिए, ठीक है, ऑल इंडिया से एलिजिबल हो, INTERVIEW नहीं होगा तो कंप्लीट वीडियो देख लो। अप्लाई करने की, ऑनलाइन अप्लाई करने की कौन कौन सी पोस्ट है, टोटल पोजीशन 900 से ऊपर है। तो कॉलेज कौन सा है आपका, हॉस्पिटल है Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital, ministry of health and family welfare के अंदर आता है। तो वैकेंसी ओनली SAFDARGANJ में नहीं है, मल्टीपल जो हॉस्पिटल है उनके अंदर भी है। तो डिटेल रीड कर लेते हैं नोटिफिकेशन को, बाद में बात करेंगे फॉर्म कैसे भरना है। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल, ठीक है, जो ministry of health and family welfare के अंदर आता है, ये सभी जो 900 पोस्ट हैं वो सभी की सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहेंगी, परमानेंट आपकी, ठीक है। जो जितने भी अलाउंसेस वगैरह होंगे सब कुछ आपको मिलेंगे, पीएफ पेंशन वगैरह जो कुछ भी होगी सब मिलेगी आपको, परमानेंट जॉब है। फिर देखो पहला हॉस्पिटल SAFDARGANJ HOSPITAL, फिर आपका लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, फिर आपका डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल, फिर है कलावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल, फिर है rural health training centre RSTC Najafgarh. Invites online application from the following candidate. Direct recruitment है, कोई भी प्रमोशन के बेसिस पर कुछ नहीं है, डायरेक्ट सीधे फॉर्म भर जाएंगे। तो पोस्टिंग कहाँ होगी, आप ऑल इंडिया से फॉर्म भर सकते हो। ग्रुप बी और ग्रुप सी के पोस्ट है, तो ग्रुप बी और ग्रुप सी में INTERVIEW नहीं होता, ओनली रिटन एग्जाम आपका होगा, और रिटन एग्जाम आपका हिंदी में भी आएगा और इंग्लिश में भी आएगा, बाईलिंगुअल होगा, ठीक है ना। तो ये अच्छी बात है। और पेपर आपका ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू बेस्ड होगा, बाईलिंगुअल हिंदी प्लस इंग्लिश। और पोस्टिंग आपकी न्यू दिल्ली में होगी। न्यू दिल्ली में कौन कौन सा हॉस्पिटल में, SAFDARGANJ, लेडी हार्डिंग, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, कलावती सरन चिल्ड्रन और रूरल हेल्थ ट्रेनिंग, ठीक है। चलो वैकेंसी चलते हैं। पहली वैकेंसी आपकी फैमिली वेलफेयर एक्सटेंशन एजुकेटर, ठीक है। पोस्टिंग होगी कहाँ पर, आरएसटीसी में, और इसमें दो पोस्ट हैं, एक पोस्ट रिजर्व है एससी कैटेगरी कैटेगरी के लिए और एक पोस्ट रिजर्व है ओबीसी कैटेगरी के लिए। क्वालिफिकेशन देखो, master degree in social sciences. अब सोशल साइंसेज में कौन कौन सब्जेक्ट आते हैं आप उसको गूगल करो और फॉर्म भर लो, ठीक है। और sociology, social work, social psychology, फिर social anthropology, cultural anthropology etcetera. अगर जनरल साइकोलॉजी भी करिए नॉर्मल तो भी फॉर्म भर पाओगे, ठीक है ना। और कोई भी कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा, फ्रेशर्स एलिजिबल हो। अगर जनरल हो तो आपकी मिनिमम एज 18 और मैक्सिमम 25 साल होनी चाहिए। और S C S T O B C को रिजर्वेशन मिलेगा एज के अकॉर्डिंग सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। फिर है कंप्यूटर की पोस्ट है, ये आरएसटीसी में एक ही पोजीशन जनरल की इसमें, और इसमें डिग्री मांगी, किस पोस्ट में डिग्री मांगी देखो इसमें मैथमेटिक्स या फिर स्टेट में आपके पास डिग्री हो, मतलब वन ऑफ द सब्जेक्ट, ऐसा सब्जेक्ट आपने इसको पढ़ा है, अप्लाई कर सकते हो, माना, और साथ में 5 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए आपको इसमें, ठीक है। फिर चल देखो, फिर रेडियोग्राफर की है तो 12th पास साइंस और रेडियोग्राफी का डिप्लोमा, एक्सरे में एक्सरे का सर्टिफिकेट चाहिए, ईसीजी में ईसीजी सर्टिफिकेट चाहिए आपको, मेडिकल लैब में मेडिकल लेबोरेटरी चाहिए आपको, जूनियर मेडिकल में आपको क्या 10+2 और लेबोरेटरी का डिप्लोमा होना चाहिए आपके। फार्मासिस्ट में क्या मांगा है, फार्मासिस्ट में क्या मांगा है देखो, 10+2 साइंस से कराओ, साथ में आप 2 ईयर का आपके पास आ, क्या डिप्लोमा फार्मेसी का, बस आप एलिजिबल हो, ठीक है। क्वालिफाई वैकेंसी बहुत बहुत सारी है, आप देख सकते हो अलग अलग उसमें। फिर फिजियोथेरेपी की, फिजियोथेरेपी में bachelor degree in physiotherapy plus 2 year experience, ठीक है, अप्लाई कर सकते हो। अब देखो जो मास्टर्स लिखा हुआ ना, जब इसेंशियल, इसेंशियल मतलब बैचलर चाहिए चाहिए, ठीक है ना। फिर ऑपरेशन अटेंडेंट थिएटर में आपके पास क्या हो, 6 मंथ का एक्सपीरियंस हो वर्किंग इन फील्ड में, और सर्टिफिकेट हो आपके पास एड फर्स्ट एड का, ठीक है। फिर आपके देखो मेडिकल सोशल वर्कर ऑफिसर, तो मेडिकल सोशल वेलफेयर ऑफिसर, तो ये general S C S T O B C, तो एक पोस्ट इसमें एक पोस्ट है आपकी मेडिकल सोशल वेलफेयर ऑफिसर की, और वो पोस्ट रिजर्व है आपकी, ठीक है ना। और ओबीसी के लिए लेवल छः की पोस्ट है। क्वालिफिकेशन समझो क्या है इसकी, आपने बैचलर डिग्री करी हो सोशल वर्क में या फिर सोशोलॉजी में, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। या फिर आपने डिग्री करी हो किसी भी स्ट्रीम में, साथ में वन ईयर का वन ईयर का आपके पास डिप्लोमा हो सोशल वर्क में, तो भी अप्लाई कर पाओगे। और बैचलर के साथ दो साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए। अगर आपने मास्टर्स करा है सोशल वर्क में, यानी कि एमएसडब्ल्यू या फिर एमएस सोशोलॉजी करा है, तो आपको वन ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस चाहिए इन गवर्नमेंट हॉस्पिटल या फिर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में आपने काम करा तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आप ये चेक कर लेना मेडिकल रिकॉर्ड, इसमें सब में डिप्लोमा चाहिए आपको, ठीक है। फिर एक्सरे टेक्नीशियन में आपको सर्टिफिकेट चाहिए। उसके बाद और भी पोस्ट हैं अभी देखो, आ, ये पोस्ट देखो यहाँ पर टेक्नीशियन ईसीटी, ठीक है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया में पोजीशन है, एक पोस्ट है जनरल के लिए रिजर्व है, तो सभी अप्लाई कर पाएंगे। बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास, फिजिक्स में अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। अभी जो जो आपकी पोस्ट है सोशल वेलफेयर ऑफिसर की, इसमें आपकी जनरल के लिए मैक्सिमम एज तीस साल होनी चाहिए जनरल के लिए, बाकी S C S T O B C को रिजर्वेशन दिए जाएंगे, ठीक है ना। और अभी और भी बात करते हैं और कौन कौन सी पोस्ट है वो भी देख लेते हैं। देखो एक पोजीशन और है बहुत बेहतरीन, अब तो है post number twelve, operation theatre assistant, ठीक है। टोटल पोजीशन कितनी है, दो सौ चौहत्तर पोस्ट है टोटल, ठीक है ना। जनरल के लिए एस टी के लिए तेरह, ओबीसी एस टी के लिए इकतालीस, ओबीसी के लिए इतनी, फिर ये ईडब्ल्यूएस, फिर ये अलग कैटेगरी है। तो लेवल दो की पोस्ट है। देखो क्वालिफिकेशन देखो, आपने टेन प्लस टू कराओ साइंस से, आप फॉर्म भर सकते हो। साथ में आपने टेन प्लस टू में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ा हो, नॉट मैथ, ठीक है, बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ा हो टेन प्लस टू में, और साथ में वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास working in a fifty bed hospital, चाहे वो गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, ठीक है। बस हो गया, कोई भी डिप्लोमा नहीं मांगा है। बीस से पच्चीस साल जनरल के लिए एज यहाँ पे। अभी और चलते हैं और पोस्ट देखते हैं, और भी अच्छी अच्छी पोस्ट है जिसमें जिसमें डिप्लोमा वगैरह नहीं मांगा है आपसे, वो भी बात कर लेते हैं। बाकी जो कार्डियक टेक्नीशियन, टेक्नीशियन ये आप लोग देख लेना, ठीक है। इसमें टेक्नीशियन में तो मांगा नहीं, टेक्नीशियन ईसीटी में कोई सिर्फ डिग्री मांगी है फिजिक्स से, बस हो गया, और कुछ नहीं मांगा हुआ है। और बाकी देखो और कौन कौन सी पोस्ट है, देखो एक पोस्ट ये है केयर टेकर की, आर एम एल में पोजीशन है दो, और एक एस टी की है, तो चार पोस्ट टोटल हो गई। twelfth पास मांगा है सिंपल, ठीक है। साथ में वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है फिफ्टी बेड हॉस्पिटल में काम करने का, बस हो गया। और उसके बाद देखो, उसके बाद उसके बाद उसके बाद चेयर साइड असिस्टेंट, और इसमें आपको टेन प्लस टू साइंस होना चाहिए और थ्री ईयर का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए किस कहाँ पर, डेंटल सर्जन है हॉस्पिटल में, ठीक है, ये हो गया। अभी और कौन कौन सी पोस्ट में आप सभी अप्लाई कर पाओगे। एक पोस्ट और है साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, लेडी हार्डिंग के मेडिकल कॉलेज में पोजीशन होगी, एक पोस्ट रिजर्व जनरल के लिए है, तो बैचलर डिग्री होनी होनी चाहिए आपके पास साइकोलॉजी में, अप्लाई कर पाओगे। और मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए किसमें, साइकोलॉजी के फील्ड में, किसी भी हॉस्पिटल में या फिर किसी भी इंस्टीट्यूट में, चाहे गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो। मैक्सिमम एज तीस साल होनी चाहिए आपकी, आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि मास्टर जिसके पास है वो क्या करे। देखो यहाँ पर लिखा है एसेंशियल, यानी कि अनिवार्य मैंडेटरी आपके पास बैचलर होना ही होना चाहिए, ठीक है। डिजायरेबल मतलब नहीं भी है तो चलेगा, बट ये तो आपको चाहिए, तो बैचलर डिग्री आपके पास साइकोलॉजी में होनी चाहिए।
ठीक है, प्लस टू ईयर एक्सपीरियंस। बट एक बार आप फॉर्म भर के देखो कि अगर वहाँ पर मास्टर इन साइकोलॉजी का ऑप्शन आ रहा है तो आपको फॉर्म भरना चाहिए, आप फॉर्म भर सकते हो किस पोस्ट के लिए, साइकोलॉजिस्ट के लिए, ठीक है ना। बाकी और कौन कौन सी पोस्ट है देखो और भी देख लेते हैं। और जो सिंपल है उसके बाद तो सिंपल देखो हो गया, इतनी पोजीशन है, टोटल वैकेंसी नौ सौ है, ठीक है। अब जो इसका देखो एग्जाम वगैरह की डेट है, इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन वो पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो गया, लास्ट डेट पच्चीस अक्टूबर आपकी फॉर्म भरने की है और आपकी फ़ी पेमेंट की छब्बीस अक्टूबर लास्ट डेट है। और आपका जो एग्जाम होगा वो नवंबर में होगा, नवंबर के फोर्थ वीक में। तो नवंबर के फर्स्ट वीक में एडमिट कार्ड आ जाएंगे, तो अक्टूबर ही चल ही रहा है, एक महीने ही तकरीबन आपको मिलेगा प्रिपरेशन के लिए। और सीबीटी होगा आपका, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, फोर्थ वीक ऑफ नवंबर में आएगा और रिजल्ट आपका आ जाएगा फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका सेकंड वीक ऑफ दिसंबर में। सब कुछ पहले ही आ गया है, ठीक है। देखो यहाँ पर एप्लीकेशन आप ऑनलाइन भरोगे, कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होगा, टेस्ट आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा, जो जिसमें आप दे सकते हो। बाकी और देखो क्या लिखा है यहाँ पर, और भी पढ़ लेते हैं और क्या चीज़ यहाँ पर मेन मैंने देखो सैलरी यहाँ सब कुछ मैंने आपको बता दी। मिनिमम सैलरी आपकी जो लेवल सिक्स की है वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक रहेगी और जो लेवल वन की है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहेगी आपकी। इंडियन सिटीजन आप होने चाहिए। बाकी एस सी एस टी को पाँच साल का रिजर्वेशन, ओ बी सी को तीन साल का रिजर्वेशन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो। बाकी एप्लीकेशन फ़ी, अगर आप जनरल मेल, ईडब्ल्यूएस मेल और ओबीसी मेल हो तो आपको छः सौ रुपये का फॉर्म भरना पड़ेगा। अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं या फिर आप एस सी एस टी में आते हो, ठीक है, या पी डब्ल्यू डी में आते हो, आपको कोई फॉर्म की फीस नहीं चाहिए, आप फ्री में फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। और लास्ट डेट कितनी, छब्बीस अक्टूबर फॉर्म भरने की, पेमेंट करने की, और फॉर्म भरने की पच्चीस अक्टूबर लास्ट डेट है। अब देखो यहाँ पर सेंटर का आएगा एग्जाम का, सेंटर आपका एग्जाम का होगा दिल्ली एंड एनसीआर के रीजन में आपका सेंटर आएगा, ठीक है, और कहीं नहीं आएगा। स्कीम क्या है एग्जामिनेशन की, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन टेस्ट होगा। The computer based examination test will consist one objective type paper होगा, एक पेपर होगा सिंपल जिसमें साठ क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन चार मार्क्स का होगा, ठीक है। तो आपको टू फोर्टी मार्क्स के हो गए और आपको टोटल एक घंटा पेपर के लिए मिलेगा साठ क्वेश्चन करने के लिए, और all question will be objective होंगे, ठीक है, जो हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे। और आपको नेगेटिव मार्किंग भी है, एक नंबर कटेगा एक आंसर गलत करने पे, ठीक है। ये सब हो गया यहाँ पर। अब सिलेबस यहाँ पर मेंशन नहीं है, ये बात भी याद रखना। The syllabus for the examination will be syllabus for the qualifying examination. तो जो आप जैसे आप साइकोलॉजी का भरो तो साइकोलॉजी आ सकती है, अगर सोशल वर्क में सोशोलॉजी आएगी। बाकी एक बार मैं चेक कर लूँगा, अगर सिलेबस मिलेगा तो मैं ग्रुप इंस्टा के ग्रुप में, इंस्टाग्राम का जो टेली ब्रॉडकास्टिंग ग्रुप है वहाँ पर, टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे भी रहा हूँ, जो चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो ग्रुप को, ठीक है। बाकी हो गया इतना ही है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। और इसका ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेगा आप देख सकते हो यहाँ पर, ये ऑफिशियल वेबसाइट है ऑनलाइन फॉर्म भरने की, तो यहाँ पर जाके आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन करोगे और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपके name, date of birth, email ID, confirm mobile number और कैप्चा भर के आप ऐसे फॉर्म को आगे बढ़ाते रहना, आपका फॉर्म आराम से भर जाएगा। आप फोन से भी फॉर्म अपना भर सकते हो, ठीक है ना। तो सिंपल सा फॉर्म है, ये डिस्क्रिप्शन में सब कुछ दे दूंगा। और देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, एडवर्टीजमेंट ये आ रहा है इंग्लिश में, अगर चाहो तो आप हिंदी में भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा तो आप हिंदी में भी इस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हो। नोटिफिकेशन हिंदी में पूरा का पूरा दिया हुआ है सेम, ठीक है। तो ये वेबसाइट है और यहाँ से अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि अप्लाई कैसे करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके हाउ टू अप्लाई में जा सकते हो। तो यहाँ पर डिटेल भी दे रही है कि अप्लाई कैसे करना है। कोई भी क्वेरी होगी अप्लाई करने में तो हेल्पलाइन नंबर और हेल्पलाइन ईमेल आईडी दी हुई है, तो सब कुछ दिया हुआ है आपको। आराम से फॉर्म भरो। 25 अक्टूबर लास्ट डेट है। अगर फिर भी फॉर्म भरना नहीं आ रहा तो गूगल उसमें लिखो, यूट्यूब में जाके Safdarjung hospital online form how to fill, इसे लिख दो, आपका वीडियो आ जाएंगे, वहाँ से भी आप फॉर्म भर सकते हो। सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। बाकी और कोई क्वेरी होगी तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना। एज की बात कर ली हमने, सैलरी की बात कर ली हमने, प्रमोशन आपके रहते हैं 4-5 साल में एक, और पोस्टिंग की बात कर ली हमने, सभी बात कर ली। सिलेबस की बात हम करेंगे, बाकी एग्जाम क्या आएगा वो भी मैंने बता दिया आपको। बाकी जो क्लासेस चल रही हैं, अगर आप चाहो तो क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो साइकोलॉजी की, तो आज इससे आपका पेपर और थोड़ा अच्छा हो जाएगा, आप अच्छे से एग्जाम क्रैक कर पाओगे। बाकी जल्द मिलते हैं एक अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू।